प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम पर प्रेम भरा नमस्कार। प्रभु की आसीम करुणा से पिछले 5 साल से शुभ संदेश चैनल द्वारा प्रस्तुत किए इस jeevan jal कार्यक्रम में आपका स्वागत करते हैं। यह कार्यक्रम बहुत प्रियजनों के जीवन में प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करके उद्धार पाने और मसीह जीवन के लिए एक आशीष का कारण हो गया है। प्रभु की महिमा हो। परमेश्वर का वचन कहता है, क्या ही धन्य है हर एक जो यहोवा का भय मानता है और उसके मार्गों पर चलता है। यही इस jeevan jal कार्यक्रम का उद्देश्य है कि आप अपने परिवार के साथ परमेश्वर के वचन में सच्चाई का मार्ग एवं प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास के द्वारा सच्चाई का जीवन अनुभव कर सके। आपके और आपके परिवार का उद्धार और आशीष का कारण ठहरे, यही हमारी प्रार्थना है। इस कार्यक्रम का लाभ उठाते हुए आप इस विषय में ज़रूर अपने पड़ोसी और प्रियजनों के सूचित करें। साथ ही करस्पॉन्डेंट के माध्यम द्वारा मराठी, हिंदी और अंग्रेजी भाषा में बाइबल का अध्ययन भी कर सकते हैं। प्रभु का वचन सुने और आशीष पाए। आमीन।
jeevan jal कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों को जगत के उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में नमस्कार। यूहन्ना अध्याय 7 और पद 37 में पवित्र शास्त्र वचन में ऐसा लिखा हुआ है, यीशु ने लोगों को पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा हो तो वह मेरे पास आकर पिए। जो मुझ पर विश्वास करेगा उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियां बह निकलेंगी। प्रभु यीशु मसीह आपके प्यास को बुझाना चाहते हैं, आपके सवालों का जवाब देना चाहते हैं।
पर फिर परमेश्वर ने अपनी बड़ी अजीम कृपा और दया से हमें मिलवाया है। परमेश्वर का अनुग्रह है कि ज़िंदगी का एक और दिन खुदा ने हमें दिखाया है। और जब आसपास इतनी परेशानियां हैं, इतनी दिक्कतें हैं, परमेश्वर ने फिर भी हमें अपनी बड़ी अजीम कृपा और दया से ज़िंदगी के दिन दिखाए हैं और एक और दिन जोड़ दिया है हमारी ज़िंदगी में। दोस्तों, मैं पूछना चाहता हूं आपसे कि क्या आप लोगों को मछली पसंद है? मतलब फिश? अरे मैं तो कुछ लोगों को जानता हूं तो मज़ा आ जाता है उनको फिश खा के, राल टपक जाती है और मज़ा आ जाता है उनको। मेरी वाइफ भी उनमें से एक है। उनको एक फ़ोटोग्राफ दिखी जिसमें बहुत सारे पॉम्फ्रेट फिश है, तो मुझे देख के कहती है कि मैं चाहती हूँ कि मैं हो सकूँ तो मैं सारे फिश खा जाऊँ। ये लोगों को फिश बहुत पसंद है, पर बाइबल में एक बहुत स्पेशल कहानी है, सच्चा वाक्य है, कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है। साइंस ने, विज्ञान ने इसको प्रूव कर दिया है कि ये सच्ची कहानी है। दोस्तों, क्या कहानी है ये? ये योना या जोना नबी की, the prophet जोना। हम समझ गए, हाँ समझ गए ना आप? हाँ, आप समझ गए कि किस तरह एक बड़ी वेल मछली ने उसको निगल लिया था और फिर भी 3 दिन और 3 रात के बाद जिंदा बाहर निकला। आज मैं मेरे अजीज़ हो योना की ज़िंदगी से शायद आपकी ज़िंदगी को जोड़ना चाहूँगा आज, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ पे कोई देख रहा है जो शायद योना नबी की तरह शायद किसी और डायरेक्शन में, किसी और रुख की ओर चला जा रहा है और जहाँ परमेश्वर चाहता है वहाँ नहीं जा रहे आप, आप कहीं और ही जा रहे हैं। आप हो सकता है कि आज जो ये संदेश सुन रहे हैं हमारे अजीज भाई और बहन और नौजवान और सीनियर अंकल आंटी जो देख रहे हैं, शायद इनमें से कोई है जो योना नबी की तरह एक उलट रास्ते पे रवाना हो गए हैं। दोस्तों, ये सच्चा वाक्य बाइबल के पुराने नियम में योना की पुस्तक में दर्ज है। ये एक सच्चा वाक्य है। दोस्तों, योना एक नबी था, खुदा के पैगाम दूसरों लोगों तक पहुंचाता था और परमेश्वर लोगों के साथ अपने नबी या अपने दास के द्वारा बात करता था। खुदा ने एक दिन उसको बोला कि जा निनवे के शहर में जा। निनवे शहर अपने ज़माने का बहुत बड़ा शहर था, जैसे बम्बई, जैसे दिल्ली, कलकत्ता, मद्रास, ऐसा बड़ा भारी कॉस्मोपॉलिटन शहर था और वहाँ पे लोग निहायत ही गुनहगार किस्म के लोग थे और बहुत ही खुदा से मुनकर लोग थे। जैसे आज के ज़माने में हम देखते हैं कि खुदा का भय डर चला गया है, लोग ऐसी ऐसी चीज़ें करते हैं जिसको हम सोच भी नहीं सकते कि ऐसी चीज़ें भी लोग करते हैं। पर याद रखें, बने आदम के ज़माने से इंसान का जो दिल है वो ढोंगी दुष्ट है। इसी हृदय से सब प्रकार की बुराइयां निकल के आती हैं, जैसे खुदावंद यीशु मसीह और परमेश्वर के कलाम में लिखा है, जैसे ईर्ष्या, घमंड, जलन, व्यभिचार, सब तरह की बुराइयां इसी दुष्ट और ढोंगी हृदय जो हमारा है इसमें से निकल के आता है। ये आप जानते हैं। जब अपना चेहरा आप शीशे में देखते हैं रोज सुबह, एक मुस्कुराता हुआ चेहरा होता है या उदास चेहरा होता है? और याद रखें, दिल की तस्वीर तो सिर्फ खुदा जानता है कि हमारा दिल कैसा है, और आप भी जानते हैं। हाँ, आप भी जानते हैं। बहुत धोखा देता है ये दिल हमें और बुरे बुरे कार्य हमें करने को मजबूर कर देता है, क्योंकि जो चीज़ें हमें करनी चाहिए वो नहीं करती। जैसे हमारे पौलुस जो प्रभु का भक्त था और जो रसूल पौलुस ने बताया कि जो चीजें मुझे करनी चाहिए मैं नहीं करता, और जो नहीं करनी चाहिए मैं वो ही करता हूं, क्योंकि हमारे अंदर एक ऐसा नेचर है, ऐसा नेचर, ऐसा स्वभाव है जो बजाय धार्मिकता की ओर चलने के बुराई और दुष्टता और पाप की ओर खिंचा चला जाता है। दोस्तों, मैं आज 3 बातें योना की जिंदगी से बड़ी जल्दी से आपको बताना चाहता हूं। जैसे बताया पुराने नियम में योना की पुस्तक, और पुराने नियम की आखिर की तरफ आएंगे तो आपको ये पुस्तक मिल जाएगी। सिर्फ 4 अध्याय है, अरे हार्डली आपको 10 मिनट भी नहीं लगेंगे इसको पढ़ने के लिए। बहुत ज़बरदस्त कहानी है ये। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदा का कलाम आप उठाएं, अगर नहीं है तो जैसे मैं हमेशा बोलता हूं, एक बाइबल प्लीज़ कहीं से आप ले लीजिए। अगर यहीं पे लिविंग वाटर्स या कहीं पे भी आप उनको लिखिए और आपको बाइबल ज़रूर देंगे वो, क्योंकि ये परमेश्वर का कलाम है। ये कोई धर्म की पुस्तक नहीं है मेरे अजीज़ हो, ये परमेश्वर से मेल मिलाप की पुस्तक है, जहां परमेश्वर खुद खुदा हमसे बात करता है। It is a living book where God speaks to us. ये एक जीती जाती बोलने वाली किताब है जहां खुद खुदा हमारा परवरदिगार, हमारा सृष्टिकर्ता, इस दुनिया का बनाने वाला, वो हमसे बात करता है, क्योंकि वो हमसे बहुत प्यार करता है। This is God's love letter to us. ये परमेश्वर का प्रेम पत्र है हमारे लिए। और यहाँ पे दर्ज है योना की ये जबरदस्त जिंदगी की कहानी। दोस्तों, 3 बातें। पहली बात, इसने क्या करा, खुदा ने बोला निनवे जा, क्योंकि उसकी तो दुष्टता है ना, वो मेरे पास आ गई है। ऐसा जैसे भाप होती है ना, भाप जब आप देखते हो पानी को बॉईल करते हैं वैसे भाप निकलती, स्टीम, वैसे इतने गुनाह थे उनके, इतने गुनाह थे और इतने घिरे हुए डिप्रेव्ड लोग थे वो। खुदा कहता मेरे सिंहासन पे इनकी जो गुनाह की जो भाप ऊपर आ रही है। मेरे अजीजों, हम जिस शहर में रहते हैं, जहां पे रहते हैं, हम देखते हैं आस पड़ोस, न्यूज़ सुनते हैं, अखबार पढ़ते हैं कि क्या क्या हो रहा है इस दुनिया में, क्या क्या व्यभिचार, क्या क्या मर्डर, क्या क्या लालच, क्या क्या घमंड, क्या क्या भ्रष्टाचार। दोस्तों, निनेवी भी कुछ ज्यादा डिफरेंट शहर नहीं था। राजा से लेके सिंपल आदमी जो था वो भी बिल्कुल डिप्रेव्ड था और अपने दुनियावी राहों पे चल रहे थे। वो खुदा को कोई याद नहीं करता था, पर खुदा उनसे मोहब्बत करता था। और उसने अपने नबी को बोला, योना तू जा, निनेवे जा और उनको मेरा पैगाम पहुंचा, चेतावनी पहुंचा कि वो खबरदार हो जाएं। योना ने कहा चलो ठीक है भाई। पहली बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोई इंसान खुदा से भाग नहीं सकता। दोस्तों, योना जो खुदा का इतना बड़ा खादिम, जो खुदा से बात करता था और खुदा उससे बात करता था, वो उसने सोचा मैं तारशीश चला जाता हूं। दोस्तों, तारशीश, तारशीश जाने के लिए उसने टिकट काट ली जोपा से और रवाना हो गया। वहां पे सब जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है, हर संडे स्कूल का बच्चा जानता है, तूफान खुदा ने ऐसा भेजा और ऐसी लहरें उठी और ऐसी गर्जन हुई, ऐसी बारिश, ऐसी बिजलियां चमकी और बड़ा ही जबरदस्त समुद्री तूफान आया और उस तूफान में ये जाके छुप के सोया हुआ था। दोस्तों, लोग भी ऐसा कर रहे हैं, सोचते हैं कि हम खुदा से भाग सकते हैं, खुदा नहीं देख रहा हमें। मेरे अजीजों, खुदा वो है जो ओमनिशेंट है, हर एक चीज को जानता है और उसकी आंखें हर एक चीज को, पूरे भूमंडल को एक क्षण में देख सकता है। वो सर्वज्ञानी परमेश्वर है। He is omnipresent, वो हर जगह मौजूद है। जोना, तूने सोचा नहीं इसके बारे में कि तू उस खुदा से भागना चाहता है, तू तारशीश जाना चाहता है, जब वो कहता कि तू निनेवे जा। मेरे अजीजों, योना भागने की कोशिश करी उसने। आज भी कई लोग कोशिश कर रहे हैं कि खुदा से भाग जाएं हम। खुदा कहता तू मेरे पास लौट के आ, फिर भी भिगोड़े लड़के की तरह, प्रोडिगल सन की तरह किसी और शहर में जा रहा है वो, अपने पिता परमेश्वर को भूल कर। दोस्तों, योना ने कोशिश करी। भजन लिखने वाला कहता है कि अगर मैं स्वर्गों में भी उड़ जाऊं और पंखों के साथ स्वर्गों के उस आसमान के उन सितारों में जाके छुप जाऊं, वहां भी खुदा तू है। अगर मैं समुद्र के पाताल में चला जाऊं, वहां भी परमेश्वर तू है। मैं पहाड़ों पे चला जाऊं, वहां भी परमेश्वर तू है। मैं कहीं पे भी चला जाऊं, इन घोर जंगलों में या गुफाओं में छुप जाऊं, फिर भी खुदा तू वहां है। दोस्तों, वो कहता, whither shall my spirit go from you Lord. दोस्तों, हमारी आत्मा तुझसे कहां भाग के जाएगी? कहां जा सकते हैं हम खुदा से भागकर? दोस्तों, नहीं भाग सकते हम, नामुमकिन। योना, तू नहीं भाग सकता। पर दोस्तों, हम भाग नहीं सकते, क्योंकि उसका प्यार, उसकी मोहब्बत, उसकी दया हमारा पीछा करती रहेगी। हम अपने साए से नहीं भाग सकते दोस्तों। Can we run away from our shadow? नहीं दोस्तों, नहीं। परमेश्वर से कोई नहीं भाग सकता है, कोई भी नहीं, कोई भी नहीं। दोस्तों, अगर आप कोशिश कर रहे हैं योना के साथ कि आप भी इस परिश्रम में हैं, इस कोशिश में हैं कि कई साल हो गए कि मैं कहीं और ही जा रहा हूं, कहीं और ही मैं भाग रहा हूं, परमेश्वर से दूर होना चाहता हूं। दोस्तों, आज मैं बताना चाहता हूं आपको कि वो आ रहा है आपके पीछे एक साए की तरह। उसने आपको नहीं छोड़ा, वो आ रहा है। और दोस्तों, हम इस कहानी से पहले पॉइंट में देखते हैं कि कोई भी परमेश्वर से भाग नहीं सकता। और दोस्तों, योना ने कहा, ये तूफान मेरे वजह से आया है, मुझे फेंक दो पानी में। हम सब जानते हैं, उसको पानी में फेंका, अचानक अचानक तूफान थम सा गया। दोस्तों, तूफान थम गया।
और योना के लिए परमेश्वर के वचन में लिखा है, एक मछली, वेल मछली तैयार करके रखी हुई थी परमेश्वर ने। जैसे उसको फेंका, उस वेल मछली ने उसको अपने पेट के आगोश में ले लिया। दोस्तों, योना पेट में है और वो उस घोर अंधकार में, उसकी अंतड़ियों के बीच में इस बात का शायद पश्चाताप कर रहा है कि काश मैं खुदा की बात मान लेता और इस राह पे नहीं चलता। दोस्तों, एक टर्निंग पॉइंट आता है जिंदगी में। एक शख्स था मिस्र देश में, नाइल नदी के किनारे, next to the Nile river एक होटल था, 5 स्टार होटल। और उस 5 स्टार होटल में वो ठहरा, बिजनेसमैन था। उसने ड्रॉर खोला, देखा एक बाइबल। ये बाइबल मैं नहीं विश्वास करता प्रभु यीशु मसीह में, उसने कहा। और वो बाइबल लेके उसने उड़ा के फेंका नदी के अंदर, अपनी खिड़की से, होटल रूम से चला गया वो। कई महीने बीत गए, अचानक उसको बंबई शहर आना पड़ा अपने कार्य से, अपने काम से, बिजनेस से। फिर एक होटल में गया वो, और होटल में क्या करा, उसने ड्रॉर खोला और क्या देखा, वैसे ही कलर का same Bible, exactly same Gideon's Bible दिखाई दी। वो घबरा गया, खुदा के आत्मा ने उसको पकड़ लिया, वहां पे कन्विक्ट कर दिया, उसको एहसास दिलवाया कि जो बाइबल शायद मैंने उस नाइल रिवर में फेंकी थी, उस नदी में फेंकी थी मिस्र देश में, वो मेरा पीछा करते करते यहां तक पहुंच गई है। <laughs> दोस्तों, उस आदमी वहीं घबरा गया, डर गया, बाइबल खोली और उसने खुदावंद यीशु मसीह को अपना दिल दे दिया और उसका जीवन बदल गया। उसने एहसास किया मैं खुदा से भाग नहीं सकता, ये वचन मेरा पीछा कर रही है, उसने बोला पीछा कर रही है। दोस्तों, हम परमेश्वर से भाग नहीं सकते, उसकी मोहब्बत की डोर खींच के ले आएगी उसके पास। योना, तू वेल मछली की पेट में है। दोस्तों, मैं ये बताना चाहता हूं, मेरा दूसरा पॉइंट वो ये है कि आप कितने भी बड़े पापी क्यों ना हो, कितने भी दूर क्यों ना चले गए हो, कितने भी इस दुनिया की राहों में भटक क्यों ना गए हो, आप इस दुनिया के कारवां में आप खोए हुए क्यों ना हो, इस दुनिया के मेले में क्यों ना आप मगन क्यों ना हो, आप मतवाले क्यों ना हो, आप इस दुनिया और पैसे और ऐशो इशरत के नशे में क्यों ना मतवाले क्यों ना हो। दोस्तों, और आप पाप की उन गहराइयों में चले जाएं। योना कहता है, हे खुदा, मैं तो पर्वतों के नीचे के तले के पर्वतों के नीचे जा रहा हूं, मैं उन समुंदर की उन गहराइयों में चला गया हूं, समुंदर के तले में हूं मैं। दोस्तों, if you have gone down and fallen to the depths of the ocean also, if you are such a great sinner, if you have fallen to the depths of degradation, अगर आप उन गहराइयों की, गुनाह की गहराइयों में क्यों ना हो, अगर आप योना की तरह उसकी ओर पुकारोगे, if you cry unto the Lord, अगर आप बोलोगे हे खुदा मुझ पर रहम कर, मुझ पर दया कर। ओ मेरे दोस्तों, योना ने एहसास किया, उसने एहसास किया कि वो खुदा से भाग रहा था जो भाग ना सका वो, और उसने अपने गुनाहों से तौबा किया। किसमें? वेल मछली के पेट में, और कहां? समुंदर की गहराइयों से। In my distress I called unto the Lord and he heard me. ओ, जब मैं अपनी परेशानियों में खुदा की ओर पुकारूंगा वो मुझे सुनेगा। Out of the depths have I cried unto the Lord and he heard me. मैं उन समुंदर की गहराइयों से खुदा की ओर पुकारता हूं और वो मेरी सुनता है। खुदा का लाख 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 शुक्र कि वो हमारी आवाज सुनता है। आप कितने भी नीचे गिर क्यों ना गए हो, खुदा का कलाम कहता है हर एक ने पाप किया, हर एक उसकी महिमा से गिरा हुआ है। There is no one righteous, no not one. कोई धर्मी नहीं है, नहीं कोई भी नहीं। दोस्तों, योना वहीं खत्म हो जाता, पर उसने एहसास किया, जान लिया कि एक ही रास्ता है मेरे पास, वो मेरा यहोवा खुदा है। दोस्तों, आज हमारे पास एक ही रास्ता है और एक ही जीवन है और एक ही सच्चाई है। यूहन्ना 14:6 में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, मार्ग, सच्चाई और जीवन मैं भी हूं, नहीं मैं ही हूं, मेरे बिना कोई पिता परमेश्वर के पास नहीं जा सकता, नहीं पहुंच सकता। वही एक जरिया है स्वर्ग जाने का, वही है जो हमारे गुनाहों को क्षमा करने का अथॉरिटी रखता है। There is no one else who has the authority to forgive sins. और उसने योना की आवाज सुनी उस खुदा ने, और आज्ञा दी उस मछली को, और उसको एक सूखे जमीन पर उसने बाहर फेंक दिया, उसको उल्टी कर दी बाहर उसने।
दोस्तों, योना बच गया और अपनी मिशन की ओर चल पड़ा, निनेवे की ओर। ओह, खुदा का लाख लाख शुक्र। आज भी खुदा आपको बचा सकता है अगर आप उसकी ओर पुकारेंगे। कब तक भागोगे आप? कब तक, कब तक दोस्तों? नहीं भाग सकते, अपने साये से नहीं भाग सकते आप, खुदा से नहीं भाग सकते आप। पर वो आपसे बेहद मोहब्बत करता है। His love will keep on chasing you. His love will always chase you. योना को मरने नहीं दिया उसने, उस खुदा ने एक मौका दिया। और आज भी परमेश्वर आपको एक और मौका देना चाहता है कि आप मन फिरा के उसके पास आ जाओ। मेरे अजीजों, मन फिरा के आ जाओ। और थर्ड पॉइंट में जो आपके सामने रखना चाहता हूं, वो पूरा का पूरा शहर, निनेवे शहर, योना गया और खुदा ने उसको बोला क्या बोलने के लिए कि 40 दिन, बस 40 डेज खत्म, ये पूरा का पूरा शहर तबाह हो जाएगा, तबाह हो जाएगा वो शहर। 120,000 लोग तबाह हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, खुदा का गजब आएगा। दोस्तों, ये बात सच है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा इस दुनिया का अंत आएगा और शीघ्र आने वाला है। और प्रभु यीशु मसीह ने कहा मैं जा रहा हूं पर लौट के आऊंगा। और बाइबल इसी वायदे से खत्म होती कि देखो मैं शीघ्र आने वाला हूं। और यूहन्ना रसूल कहता है कि ये आजा परमेश्वर, जल्दी आजा, जल्दी आजा। दोस्तों, प्रभु यीशु मसीह जब अब आएंगे, वो जगत के उद्धारकर्ता बन के नहीं आएंगे, वो जगत का न्याय करने के लिए, वो न्यायी बन के, He'll come as the judge of the world. उसने हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर अपनी जान दी, वो मारा गया, गाड़ा गया और उसको दफना दिया गया, परंतु तीसरे दिन हमारा प्रभु यीशु मसीह वो जीवित उद्धारकर्ता जी उठा और उसने कहा पुनरुत्थान और जीवन मैं हूं, अगर कोई मर भी गया और मुझ पर विश्वास करे फिर भी जिएगा। उसने कहा राह, हक और जिंदगी मैं हूं। उसने कहा जीवन की रोटी मैं हूं, जगत की ज्योति मैं हूं, जीवन मैं हूं, अनंत काल का जीवन देने वाला वो है। दोस्तों, योना ने समझ लिया और उसको अफसोस हुआ। अफसोस क्यों हुआ भाई? राजा से लेके फकीर तक ऑर्डिनरी लोग, उनने टाट ओढ़कर राख अपने सर पे डालकर उन्होंने उन गलियों में, उन हाईवेज में और उन सड़कों पे बाहर निकल के रो रो के, रो रो के, छाती पीट पीट के शायद खुदावंद परमेश्वर की ओर तौबा की है। They repented of their sins. और राजा ने भी अपना वस्त्र, शाही वस्त्र हटा के टाट ओढ़ ली अपने ऊपर और राख में जाके उसने अपना सर नगू कर दिया उस खुदा के सामने।
और बड़ी भारी बेदारी आई, ग्रेट रिवाइवल के, और उस शहर को खुदा ने बख्श दिया। और वो हैरान हुआ, योना हैरान हुआ, कहता मैं जानता था परमेश्वर तो उनको बख्श देगा, खाम का इतनी दूर मुझे कहाँ से सबमरीन में लेके आए आप यहाँ पे हैं, वेल मछली में घुसाया, ये करा वो करा, मैं तो जानता था तू बचा लेगा, मुझे क्यों लाया इधर तू। पर खुदा कहता मैं जानता था, you are a merciful God, you are full of compassion, तू दया का सागर है, तू दयालु है, तू कृपालु है, तू प्रेम करने वाला परमेश्वर है। और उसने कहा कि जो तुझसे क्षमा मांगेगा तो उसको माफ करेगा। योना हैरान हो गया, पर खुदा ने कहा अरे योना, क्या मैं इनकी परवाह नहीं करता, इसलिए तुझे मैंने भेजा है। दोस्तों, इसलिए तो मुझे परमेश्वर ने आपकी ओर भेजा है। ये प्रोग्राम हो रहा है आपके लिए, ये संदेश सुन रहे हैं आप, क्योंकि खुदा आपकी परवाह करता है। वो नहीं चाहता कि आप नाश हो जाए, वो नहीं चाहता कि जहन्नुम में, उस नर्क में इंसान चले जाए, इसलिए वो आया हमको बचाने के लिए। ओ हमारा खुदावंद यीशु मसीह, वो परमेश्वर, वो आया, मारा गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन जी उठा। दोस्तों, और कोई नहीं उसके जैसा। वो परमेश्वर देहधारी होके आया, वो ही योना का परमेश्वर वो आया, उसने मानव चोला पहना और मारा गया, गाड़ा गया और जी उठा। दोस्तों, उसने अपना लहू बहाया आपके लिए और मेरे लिए। क्यों? ताकि हम नाश ना हो जाएं, हम बर्बाद ना हो जाएं, हमारी आत्मा बच जाए उस नर्क से। दोस्तों, आप कब तक भागोगे? जो योना ने पुकारा, आप भी आज पुकार सकते हो और कह सकते हो, हे मेरे खुदा, ए मेरे खुदावंद, मुझ पापी पर दया करो, मुझे माफ कर दो, मुझे इस कैद से, इस पाप के बंधन से और शैतान के गिरफ्त से निकाल दो प्रभु। प्रभु, मैं इस अंधकार से निकलना चाहता हूं। प्रभु, मैं अपनी राह पे जा रहा था, आप मुझे ले आए वापस प्रभु, धन्यवाद। प्रभु जी, मैं आपके चरणों में आता हूं, मेरे पाप क्षमा कर दो। मैं विश्वास करता हूं कि आप मुझ जैसे गुनहगार के लिए सलीब पर मारे गए, आपको दफनाया गया और तीसरे दिन आप जी उठे और जीवित ही स्वर्ग में गए और आप दोबारा आएंगे। मैं पूरे मन से विश्वास करता हूं और आज आपको अपना उद्धार करता प्रभु करके ग्रहण करता हूं। प्रभु जी, मेरे दिल में आ जाओ, मुझे बचा लो। मैं थक गया हूं भागते हुए प्रभु, मैं आज लौट के आता हूं, मेरे दिल में आ जाओ प्रभु, मुझे बचा लो। मैं धन्यवाद करता हूं कि मुझ पापी से आपने इतना प्यार किया। और ये विश्वास की प्रार्थना मैं अपने उद्धारकर्ता मुक्तिदाता प्रभु यीशु मसीह के नाम में मांगता हूं, आमीन।
दोस्तों, अगर आपने ये प्रार्थना करी है, आपकी जिंदगी भी बदल जाएगी 100%। मैंने ये प्रार्थना 12 साल की उम्र में करी, खुदा ने मुझे बचा लिया। और अब कोई डर, कोई गम और कुछ नहीं। हम एक दिन देखेंगे अपने प्रभु को और एक दिन हम स्वर्ग में होंगे। क्या आप होंगे हमारे साथ? या अभी भी योना की तरह टार्शिश की तरफ जा रहे हैं आप? याद रखो, हम भाग नहीं सकते उससे। और ये भी याद रखो, हम कितने भी गिर जाए नीचे, वो हमारी पुकार सुनेगा और हमें उस कैद से, उस पाप की कैद से निकालेगा। और याद रखें, वो इतना दयालु, इतना प्रेमी परमेश्वर है, कृपालु परमेश्वर है, वो हमें क्षमा कर देगा अगर हम पश्चाताप करके उस पर विश्वास लाएंगे। निनेवे बच गया, आप भी बच सकते हैं, आपका परिवार भी बच सकता है। God bless you.
अगर परमेश्वर ने इन वचनों के द्वारा आपसे बातें किया है और आप इस विषय पर अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या किसी प्रार्थना के विषय को बांटना चाहते हैं तो निसंदेह हमसे संपर्क करें। हमारा पता jeevan jal Nav Bhavna building, 422 SVS road, post box number 19161, Prabhadevi, Mumbai 400025। प्रार्थना एवं मुफ्त बाइबल करस्पॉन्डेंस कोर्स के लिए हमें संपर्क करें और अपना नाम और पूरा पता हमें SMS करें। Mobile number 7710065115। Email ID gospelbroadcast@yahoo.com। Web address www.lwgb.org। YouTube address Jeevan Jal TV @YouTube। Jeevan Jal कार्यक्रम को हर सोमवार शाम 6:30 बजे, बुधवार शाम 6:30 बजे, शनिवार रात 9 बजे इसी चैनल पर देख सकते हैं। धन्यवाद।